नमस्तार मित्रो मैं डॉक्टर सचीन मर्दा कैंसर स्पेशालिस्ट ऑंकॉलोजिस्ट येश्वदा हॉस्पिटल हाइदरबार हमको जो पेशेंट आते हैं वह काफी बार कन्फीज होते है कि कैंसर का स्टेजिंग क्या है और कैंसर का ग्रेडिंग क्या है और कई बार ये जो कन्फीजन है that can create wrong treatment और जो पेशेंट आते हैं उनको हमारे लिए जो कैंसर है वो हमको बहुत अच्छी तरह से स्टेज क्या है और ग्रेड क्या है देखने के बाद ही उसका हम आगे treatment कर सकते हैं तो दोस्तों फरस्ट हम देखेंगे यह ग्रेड क्या है रेड अब दो क्या है ज्क हमारे पास ग्रेड वन ग्रेड टू क्यसिए स्कूल में बच्चा ए एक ग्रेड से दूसरे बच्चा ग्रेड में जाता है वैसे cancer में भी ग्रेट्स रहते हैं तो grade 1, 2, 3 and sometimes 4 तो grade 1 मतलब low grade grade 2 is intermediate grade grade 3 is high grade and grade 4 is anaplastic grade मतलब एक cancer cell का दूसरा reproduction बड़ा cell होने में या multiplication होने में doubling होने में कितना time लगता है that is decided by the grade और this also determines the speed of the cancer of spread velocity मतलब एक जगे न दूसर से जगे कितना time में cancer spread हो सकता है वो grading से पता चलता है अगर low grade cancer है तो वो वो वी कम time लेगा एक जगे से दूसरे जगे जाने में अगर high grade वाला cancer है इस एक जगे से दूसरे जगे tumor जाने में ज्यादा टाइम ले सकता है staging क्या है staging जो होता है वो पूरा cancer का staging होता है मतलब एक organ से और कहा organ में spread हुआ है that is called as staging तो normally 4 stages रहते है stage 1, 2, 3, 4 1 और 2 और early stage पहले वाले stage है stage 3 बीच वाला stage है और stage 4 मतलब advanced metastatic cancer जो बूलते हैं वो stage है हम कभी-कभी stage 0 भी बूलते है that is pre-malignant stage मतलब cancer आने के पहले जो stage होता है that is pre-malignant stage अभी हम यह कैसे पता करते हैं जो staging है उसके लिए हम बहुत आप दूसरे investigations करते हैं जैसे CT scan है हमारा है pet scan है वो हमको बता देता है की cancer का एक organ से दूसरे organ में stage हुआ आगे गया है या नहीं गया है और जो grading है वो पता करते है grading के लिए हम छोटा पीस लेते हैं जिसको हम बोलते biopsy और वो बायपसी pathologist को बेचते हैं और pathologist फिर उसमें यहां जैसे बता है microscope में देखके chemical analysis करके उसका grade पता करते हैं तो दोस्तों यह staging और grading बहुत important है जो हम हम उसको बोलते हैं कुंडली बोलते हैं जैसे हमारे भोविश्य कुंडली रहती है वैसे हम उसको predict कर सकते हैं कि आगे कहां जा रहा है कैसे respond होगा prognosis कैसे होगा यह सब चीजे डेसिकली यह grading और स्टेजिंग पर पता चलती है तो दोस्तों समझ आई होप आप समझ गए रहेंगे cancer का स्टेजिंग क्या है और ग्रेडिंग क्या है नमस्कार